आज की इस video में दोस्तों मैं आपको सिखाऊंगा कि आप Chat GPT का यूज करके कैसे कोट्स वाली PPT बना सकते हैं। तो दोस्तों अगर आप जानना चाहते हैं, सीखना चाहते हैं तो दोस्तों इस video पे लास्ट तक बने रहिए, देखते रहिए और सीखते रहिए। तो चलिए दोस्तों बिना किसी देरी के video शुरू करते हैं। दोस्तों आपको सबसे पहले Chat GPT की वेबसाइट पे आ जाना है। उसके बाद दोस्तों इसमें आपको लॉगिन कर लेना है। लॉगिन करने के बाद दोस्तों आपको यहाँ पे चैट में एक कीवर्ड लिखना है, ठीक है। तो इसे आप ध्यान से देखिएगा, जो चीज़ें मैं यहाँ पे लिख रहा हूँ यही चीज़ें दोस्तों आपको भी लिखना है। यहाँ दोस्तों हम लोग लिखेंगे write slide by slide top 10 quotes in Hindi. दोस्तों अगर आपको 20 कोट्स जनरेट करवाना है तो दोस्तों आप यहाँ पे 20 भी लिख सकते हैं, ठीक है। तो इस तरह से दोस्तों हम लोग यहाँ पे कमांड दे देंगे और उसके बाद दोस्तों हमें एंटर कर देना है। और जैसे ही दोस्तों आप एंटर की प्रेस करेंगे तो दोस्तों ये जो Chat GPT है ये आपको कोट्स लिख करके दे देगा। दोस्तों आप यहाँ पे देख सकते हैं कि इन्होंने जो है 7 कोट्स लिख करके दिए हैं। उसके बाद ये स्टॉप हो गया है। यहाँ पे दोस्तों आपको लिख लेना है 20 पॉपुलर कोट्स इन हिंदी, ठीक है, और एंटर कर देना है। और जब दोस्तों आप 20 पॉपुलर हिंदी कोट्स लिख करके एंटर कर देंगे तो ये दोस्तों आपको जो है कोट्स लिख करके दे देगा, ठीक है। तो थोड़ा सा दोस्तों हम लोग वेट करते हैं। दोस्तों आप यहाँ पे देख सकते हैं कि जैसे ही हमने कंटिन्यू लिख करके एंटर किया तो ये आगे की चीजें हमें यहाँ पे लिख करके दे दे रहा है, ठीक है। तो इस तरह से दोस्तों आप कंटिन्यू लिख करके एंटर कर देंगे तो ये आगे की चीजें लिख करके आपको दे देगा। तो फिलहाल दोस्तों इन्होंने जितना भी लिखा है इनसे ही मैं PPT बनाना आपको सिखा देता हूँ। दोस्तों आपको जितना भी कंटेंट चाहिए होगा, जिस टॉपिक पे चाहिए होगा वो कंटेंट दोस्तों आप उस बारे में, उस टॉपिक पे दोस्तों आप यहाँ से कंटेंट जनरेट करवा सकते हैं। और फिर दोस्तों आप उस कंटेंट को यूज करके PPT बना सकते हैं और फिर दोस्तों आप उस PPT को रिकॉर्ड करके YouTube video बना सकते हैं। तो फिलहाल दोस्तों इन्होंने बहुत सारी चीज़ें लिख करके दे दिया है, तो इसी को यूज करके मैं PPT बनाना शुरू करता हूँ, ठीक है। दोस्तों आपको PPT बनाने के लिए आपको क्या करना है, न्यू टैब ओपन करना है और न्यू टैब ओपन करने के बाद दोस्तों आपको office.com की वेबसाइट पे आ जाना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे साइन इन का ऑप्शन रहेगा, तो दोस्तों आपको साइन इन पे क्लिक करके यहाँ पे साइन इन कर लेना है, ठीक है।
तो इस तरह से दोस्तों आप MS office की वेबसाइट पे आएंगे। उसके बाद दोस्तों आप अपने अकाउंट से यहाँ पे साइन इन कर लेंगे। साइन इन करने के बाद दोस्तों अब आपको क्या करना है, यहाँ पे पावर पॉइंट प्रेजेंटेशन के ऊपर क्लिक करना है। पावर पॉइंट प्रेजेंटेशन के ऊपर क्लिक करने के बाद दोस्तों आपके सामने कुछ इस तरह का आ जाएगा। उसके बाद दोस्तों आपको क्या करना है, यहाँ से न्यू ब्लैंक प्रेजेंटेशन ओपन कर लेनी है। यहाँ पे दोस्तों आप देख सकते हैं कि हमने जो है एक ब्लैंक प्रेजेंटेशन ले लिया है। अब दोस्तों आपको क्या करना है, यहाँ पे लेआउट के ऊपर क्लिक करना है। लेआउट के ऊपर क्लिक करने के बाद दोस्तों आपको यहाँ से ब्लैंक स्लाइड ले लेनी है। ठीक है, ब्लैंक स्लाइड लेने के बाद दोस्तों अब आपको क्या करना है, Chat GPT वाली टैब पे आना है और उसके बाद दोस्तों आपको क्या करना है, यहाँ से इस कोट्स को सेलेक्ट करके कॉपी कर लेना है। उसके बाद दोस्तों आप PPT वाले टैब में आएंगे और उसके बाद दोस्तों आप यहाँ पे राइट क्लिक करेंगे और then दोस्तों आपको क्या करना है, यहाँ से इस कोट्स को पेस्ट कर देना है। तो ये इस तरह से पेस्ट हो जाएगा। उसके बाद दोस्तों आप इसे थोड़ा सा इस तरह से साइड में रख लेंगे। उसके बाद दोस्तों आप इसका फॉन्ट साइज जितना भी बढ़ाना चाहें आप इस तरह से इसका फॉन्ट साइज बढ़ा सकते हैं। और उसके बाद दोस्तों अगर आप इसका फॉन्ट चेंज करना चाहें तो दोस्तों आप यहाँ से इसका फॉन्ट चेंज कर सकते हैं। तो दोस्तों यहाँ पे हमने अपने पसंद का फॉन्ट अप्लाई कर दिया है। तो इसी तरह से दोस्तों आपको अपने पसंद का फॉन्ट यहाँ से अप्लाई कर लेना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे आपको एक जो है डिजाइनर का ऑप्शन मिलेगा। ठीक है, यहाँ पे दोस्तों आपको एक टूल मिलेगा डिजाइनर, आपको डिजाइनर के ऊपर क्लिक कर लेना है। और जैसे ही दोस्तों आप यहाँ डिजाइनर के ऊपर क्लिक करेंगे तो आपके सामने जो है बहुत सारा डिजाइन आ जाएगा। उसके बाद दोस्तों आपको थोड़ा सा नीचे आना है, जो है एक सर्च करने का ऑप्शन दिया गया है, तो हम लोग इसके ऊपर क्लिक करेंगे। इतना करने के बाद दोस्तों यहाँ पे सर्च बॉक्स आ जाएगा। उसके बाद दोस्तों हमें क्या करना है, इस सर्च बॉक्स में कुछ कीवर्ड्स टाइप करने हैं। जैसे कि दोस्तों यहाँ पे मैं सक्सेस को सेलेक्ट करके कॉपी कर लेता हूँ। ठीक है, इसे मैं कॉपी कर लेता हूँ और उसके बाद दोस्तों मैं इसे यहाँ पे पेस्ट कर देता हूँ और उसके बाद मैं एंटर कर देता हूँ। तो दोस्तों आप यहाँ पे देख सकते हैं कि सक्सेस से रिलेटेड यहाँ पे हमें इमेज मिल जाता है। तो हमें क्या करना है दोस्तों, इस इमेज को सेलेक्ट करके यहाँ पे फिट करवा लेना है। जैसे ही दोस्तों आप यहाँ इमेज के ऊपर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपके सामने बहुत सारी डिजाइन की हुई स्लाइड आ जाएगी। उसके बाद दोस्तों आपको जो स्लाइड पसंद हो वो स्लाइड दोस्तों आप यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। तो दोस्तों मैं फिलहाल जो है इसमें कुछ इस तरह का स्लाइड अप्लाई कर देता हूँ। ठीक है, ये वाला डिजाइन यहाँ पे ले लेता हूँ और इतना करते ही दोस्तों हमारा ये एक स्लाइड बन के रेडी हो जाएगा। ठीक है, तो इस तरह से दोस्तों आप एक स्लाइड बना लेंगे। फिर दोस्तों आपको नेक्स्ट स्लाइड बनाना है। अगली स्लाइड बनाने के लिए दोस्तों आपको क्या करना है, यहाँ पे न्यू स्लाइड के ऊपर क्लिक कर लेना है और फिर दोस्तों आप यहाँ से एक ब्लैंक स्लाइड सेलेक्ट करेंगे। उसके बाद दोस्तों आप यहाँ से Chat GPT वाले टैब में आएंगे और उसके बाद दोस्तों आपको क्या करना है, यहाँ से दूसरा कोट्स सेलेक्ट करना है। फिर दोस्तों आप यहाँ से इसे कॉपी करेंगे और उसके बाद दोस्तों आप प्रेजेंटेशन वाले टैब में आएंगे और then दोस्तों आप यहाँ पे राइट क्लिक करेंगे और इस कोट्स को यहाँ पे पेस्ट कर देंगे कुछ इस तरह से, ठीक है। और उसके बाद दोस्तों आप यहाँ पे इसे साइड में रख देंगे। अब हम लोग डिजाइनर टूल के ऊपर क्लिक करेंगे। डिजाइनर टूल के ऊपर क्लिक करने के बाद दोस्तों हमें क्या करना है, नीचे आना है, ठीक है, बिल्कुल नीचे आना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे आपको सर्च का ऑप्शन मिलेगा, आपको सर्च वाले ऑप्शन पे क्लिक कर लेना है, ठीक है। यहाँ पे दोस्तों एक चीज आप देख सकते हैं कि कई सारे सर्च ऑप्शन है, ठीक है। यहाँ पे मैं थोड़ा सा नीचे आता हूँ, ठीक है। यहाँ पे दोस्तों आप देख सकते हैं कि ये भी सर्च ऑप्शन है, ये भी सर्च ऑप्शन है, ये भी सर्च ऑप्शन है, ठीक है। और यहाँ पे जो जो वर्ड्स लिखे हुए हैं उससे रिलेटेड यहाँ पे ऑलरेडी कीवर्ड्स डले हुए हैं, ठीक है। तो हमें क्या करना है, यहाँ से विजन या रिजल्ट वाले सर्च पे क्लिक कर लेना है, ठीक है। और जैसे दोस्तों आप यहाँ पे क्लिक करेंगे तो आपके सामने उस कीवर्ड से रिलेटेड यहाँ पे इमेज आ जाएगा। अगर ये आपको पसंद नहीं आता है तो आप बैक आएंगे। बैक आने के बाद दोस्तों दोबारा से आप नीचे आएंगे और उसके बाद दोस्तों आप यहाँ से दूसरे कीवर्ड के ऊपर क्लिक करेंगे और उसके बाद दोस्तों आप यहाँ पे देख सकते हैं कि यहाँ पे जो है विजन, ठीक है, यहाँ पे दोस्तों आप देख सकते हैं कि विजन से रिलेटेड बहुत सारा इमेज हमें मिल गया है। और उसके बाद दोस्तों आपको इसमें से जो इमेज पसंद हो वो इमेज दोस्तों आप यहाँ से सेलेक्ट कर सकते हैं। तो दोस्तों मैं फिलहाल ये वाला इमेज सेलेक्ट कर लेता हूँ और जैसे ही दोस्तों आप इमेज के ऊपर क्लिक करेंगे तो इस इमेज और इस टेक्स्ट को मिल करके जो डिजाइन बन सकता है वो डिजाइन दोस्तों आपको यहाँ पे मिल जाएगा। तो दोस्तों आप यहाँ से कोई भी एक डिजाइन सेलेक्ट कर लेंगे तो इस तरह से आपका ये स्लाइड डिजाइन हो जाता है। तो दोस्तों आप इस तरह से करते हुए अपने बाकी के सभी स्लाइड को डिजाइन कर लेंगे। और स्लाइड कैसे डिजाइन करना है, कैसे स्लाइड बनाना है, वो सब कुछ दोस्तों मैं आपको बता चुका हूँ। फिर से दोस्तों मैं आपको एक बार बता देता हूँ। आपको क्या करना है, यहाँ पे क्लिक करना है, इस तरह से यहाँ पे एक स्लाइड आ जाएगा। उसके बाद दोस्तों आपको Chat GPT वाले टैब में जाना है। क्या करना है, यहाँ से कोट्स को सेलेक्ट करना है, यहाँ से कोट्स को कॉपी करना है। उसके बाद दोस्तों आप PPT वाले टैब में आएंगे और then दोस्तों आप यहाँ पे कंट्रोल भी दबा करके इस कोट्स को पेस्ट कर देंगे, ठीक है। और उसके बाद दोस्तों आप इसे साइड में कहीं पे रख देंगे। उसके बाद दोस्तों आपको डिजाइनर टूल के ऊपर क्लिक करना है और उसके बाद दोस्तों आपको थोड़ा सा नीचे आना है। नीचे आने के बाद दोस्तों अब आपको यहाँ पे जो है कुछ सर्च ऑप्शन मिलेंगे। तो दोस्तों आप इसमें से किसी एक के ऊपर क्लिक कर लेंगे। जैसे कि दोस्तों मैं इस पे क्लिक कर लेता हूँ। इस तरह से दोस्तों आपके सामने बहुत सारे इमेज आ जाएंगे। तो दोस्तों आपको जो इमेज पसंद हो वो इमेज दोस्तों आप यहाँ से सेलेक्ट कर सकते हैं। तो फिलहाल दोस्तों मैं ये वाला इमेज सेलेक्ट कर लेता हूँ और जैसे ही दोस्तों मैं इमेज के ऊपर क्लिक करूंगा जैसे दोस्तों इमेज को हम लोग सेलेक्ट करेंगे तो इस इमेज और इस टेक्स्ट से, ठीक है, इमेज और टेक्स्ट से जो डिजाइन बन सकता है वो डिजाइन यहाँ पे ऑटोमेटिक हमारा तैयार हो जाएगा। उसके बाद दोस्तों हमें क्या करना है, इस वाले डिजाइन को बस सेलेक्ट कर लेना है। और जैसे दोस्तों आप यहाँ पे डिजाइन को सेलेक्ट करेंगे तो यहाँ पे ये आपका डिजाइन बन के रेडी हो जाएगा। अगर आपको ये पसंद नहीं आता है तो दोस्तों आप यहाँ से दूसरा डिजाइन सेलेक्ट कर सकते हैं, ठीक है। तो दोस्तों मैं फिलहाल ये वाला डिजाइन सेलेक्ट कर लेता हूँ। तो दोस्तों आप यहाँ पे देख सकते हैं कि हमारा जो है इस तरह से 3 स्लाइड बन चुका है। इस तरह से दोस्तों करते हुए आपको स्लाइड तैयार करते जाना है, ठीक है। बस हमें दोस्तों क्या करना है, यहाँ पे कोट्स को कॉपी पेस्ट करना है। उसके बाद दोस्तों हमें डिजाइनर टूल के ऊपर क्लिक करना है और डिजाइनर टूल के ऊपर क्लिक करने के बाद दोस्तों हमें नीचे आना है और नीचे आने के बाद दोस्तों हमें क्या करना है, इसमें से किसी एक के ऊपर क्लिक कर लेना है। यहाँ पे दोस्तों देख सकते हैं कि कीवर्ड्स लिखे हुए हैं, तो दोस्तों आप अपने हिसाब से जो है किसी एक कीवर्ड के ऊपर क्लिक कर लेंगे कुछ इस तरह से। उसके बाद दोस्तों उससे रिलेटेड यहाँ पे इमेज आ जाएंगे। उसके बाद दोस्तों यहाँ से इमेज को सेलेक्ट कर लेंगे। इमेज के ऊपर क्लिक करने के बाद दोस्तों इसमें इमेज भी ऐड हो जाएगा और साथ ही साथ दोस्तों यहाँ पे हमारा स्लाइड भी डिजाइन हो जाएगा। उसके बाद दोस्तों हमें ज़्यादा कुछ नहीं करना है, हमें क्या करना है, कोई भी एक स्लाइड यहाँ पे सेलेक्ट कर लेनी है, यानी कि कोई भी एक डिजाइन यहाँ पे सेलेक्ट कर लेनी है। और जैसे दोस्तों आप यहाँ से डिजाइन को सेलेक्ट कर लेंगे तो दोस्तों आपका स्लाइड बन के रेडी हो जाएगा। तो इस तरह से दोस्तों आपको अपना प्रेजेंटेशन तैयार कर लेना है। और जब दोस्तों आपका ये प्रेजेंटेशन तैयार हो जाएगा, जब आपका PPT बन जाएगा, उसके बाद दोस्तों आपको क्या करना है, किसी एक स्लाइड के ऊपर क्लिक कर लेना है। फिर दोस्तों आप कंट्रोल ए दबा करके बाकी सभी स्लाइड को सेलेक्ट कर लेंगे। उसके बाद दोस्तों आपको ट्रांजैक्शन टैब के ऊपर क्लिक कर लेना है। उसके बाद दोस्तों आपको ड्रॉप डाउन पे क्लिक करना है। तो इस तरह से यहाँ पे बहुत सारे ट्रांजैक्शन आ जाएंगे। उसके बाद दोस्तों आपको जो ट्रांजैक्शन इसमें लगाना हो वो ट्रांजैक्शन दोस्तों आप यहाँ पे लगा सकते हैं, ठीक है। उसके बाद दोस्तों आपको जो ट्रांजैक्शन अप्लाई करना हो आप अपने अकॉर्डिंग यहाँ पे दोस्तों ट्रांजैक्शन अप्लाई कर देंगे। तो इस तरह से दोस्तों इसमें ट्रांजैक्शन भी लग जाएगा, ठीक है। इस तरह से दोस्तों आपका ये PPT बन के रेडी हो जाएगा। बाकी दोस्तों अगर आप एनिमेशन वगैरह लगाना चाहें तो दोस्तों आप यहाँ पे क्लिक करके एनिमेशन वगैरह भी इसमें लगा सकते हैं। तो दोस्तों फिलहाल मैं इसमें एनिमेशन वगैरह नहीं लगा रहा हूँ, बाकी अगर आपको लगाना होगा तो दोस्तों आप इसमें एनिमेशन वगैरह भी लगा सकते हैं। जब दोस्तों आपका प्रेजेंटेशन रेडी हो जाएगा उसके बाद दोस्तों आपको अगली वेबसाइट पे आना है जिसका नाम है क्लिपचैम्प, ठीक है। इसका लिंक भी दोस्तों मैं आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, तो दोस्तों आप लिंक पे क्लिक करके इस वेबसाइट पे आ सकते हैं। इस वेबसाइट पे आने के बाद दोस्तों आपको यहाँ पे लॉगिन कर लेना है।
उसके बाद दोस्तों आपको यहाँ पे रिकॉर्ड करने का ऑप्शन मिल जाएगा। तो दोस्तों आपको यहाँ पे रिकॉर्ड वाले ऑप्शन पे क्लिक कर लेना है और जैसे ही दोस्तों आप रिकॉर्ड वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो आपके सामने कुछ इस तरह का आ जाएगा। उसके बाद दोस्तों आपको क्या करना है, यहाँ पे स्क्रीन वाला ऑप्शन सेलेक्ट कर लेना है, ठीक है। यहाँ पे आपको स्क्रीन वाला ऑप्शन सेलेक्ट कर लेना है। अगर दोस्तों आप फेस कैम और स्क्रीन दोनों रिकॉर्ड करना चाहते हैं तो दोस्तों आप ये वाला ऑप्शन सेलेक्ट करेंगे। अगर दोस्तों आप सिर्फ स्क्रीन को रिकॉर्ड करना चाहते हैं, आप सिर्फ PPT को रिकॉर्ड करना चाहते हैं तो दोस्तों आप ये वाला ऑप्शन सेलेक्ट कर लेंगे। और ये वाला ऑप्शन सेलेक्ट करने के बाद दोस्तों यहाँ पे इस तरह का बटन आ जाएगा, ठीक है। उसके बाद दोस्तों आप यहाँ से माइक को चालू कर देंगे, ठीक है। फिलहाल दोस्तों मैं इसे म्यूट कर दे रहा हूँ, बट दोस्तों आप क्या करेंगे, इस आइकन पे क्लिक करके यहाँ से आप अपना माइक सेलेक्ट कर लेंगे। इतना होने के बाद दोस्तों अब आपको क्या करना है, रिकॉर्डिंग बटन पे क्लिक करके रिकॉर्डिंग ऑन कर लेनी है। उसके बाद दोस्तों आप यहाँ से प्रेजेंटेशन वाला टैब सेलेक्ट करेंगे और उसके बाद दोस्तों आपको शेयर के ऊपर क्लिक कर देना है, ठीक है। और इतना करते ही दोस्तों आपका जो है रिकॉर्डिंग ऑन हो जाएगा। यहाँ पे दोस्तों आप देख सकते हैं कि हमारा जो है रिकॉर्डिंग ऑन हो चुका है, ठीक है। अब दोस्तों हमें क्या करना है, स्लाइड शो के ऊपर क्लिक करना है। स्लाइड शो के ऊपर क्लिक करने के बाद दोस्तों अब हमें क्या करना है, यहाँ से फ्रॉम बिगिनिंग से इस स्लाइड को प्ले करना है। और जब दोस्तों आप यहाँ से स्लाइड को प्ले करेंगे तो यहाँ पे इस तरह से स्लाइड प्ले होना स्टार्ट हो जाएगा। उसके बाद दोस्तों आपको यहाँ 3 डॉट के ऊपर क्लिक करना है और then दोस्तों आपको यहाँ से जूम कर लेना है कुछ इस तरह से, ठीक है। इस तरह से दोस्तों आप स्क्रीन को जूम कर लेंगे और उसके बाद दोस्तों आप यहाँ पे रिकॉर्ड करना शुरू कर सकते हैं। यहाँ पे दोस्तों जो भी चीजें लिखा हुआ है, ठीक है, इस स्लाइड में जो भी चीजें लिखा हुआ है इसे जब आप रिकॉर्ड कर लेते हैं उसके बाद दोस्तों आपको क्या करना है, स्लाइड के ऊपर क्लिक करना है। और जैसे ही दोस्तों आप स्लाइड के ऊपर क्लिक करेंगे या एंटर की प्रेस करेंगे तो दोस्तों आपका स्लाइड चेंज हो जाएगा। और जब दोस्तों आपका एक्सप्लेन किया हुआ हो जाएगा उसके बाद दोस्तों आप एंटर की प्रेस करके इस तरह से स्लाइड को चेंज कर सकते हैं, ठीक है। या स्पेस की दबा करके भी दोस्तों आप स्लाइड को चेंज कर सकते हैं। और स्लाइड चेंज होने के बाद दोस्तों फिर आप जो है इस कोट्स को पढ़ेंगे, इसे एक्सप्लेन करेंगे। और जब दोस्तों ये एक्सप्लेन किया हुआ हो जाएगा उसके बाद दोस्तों वापस से आपको स्पेस की दबा देना है, फिर दोस्तों आपका ये स्लाइड चेंज हो जाएगा। तो इस तरह से दोस्तों आपका स्लाइड चेंज होता रहेगा और बाकी जो भी चीजें आप बोल रहे हैं वो सारी चीजें रिकॉर्ड होता रहेगा, ठीक है। जब दोस्तों ये सारी चीजें रिकॉर्ड हो जाएगी उसके बाद दोस्तों आपको क्या करना है, स्टॉप शेयरिंग के ऊपर क्लिक कर देना है। और स्टॉप शेयरिंग के ऊपर क्लिक करते ही दोस्तों आपका जो है वीडियो रिकॉर्ड होना स्टॉप हो जाएगा। उसके बाद दोस्तों आप माउस कर्सर को ऊपर लेकर के जाएंगे और then दोस्तों आपको क्या करना है, इस क्रॉस के ऊपर क्लिक कर देना है, ठीक है। और उसके बाद स्किप बटन दबा देना है। उसके बाद दोस्तों आपको क्लिप चैम्प वाले टैब के ऊपर आना है। तो यहाँ पे दोस्तों आप देख सकते हैं कि आपका जो है MP4 video बन चुका है।
अब दोस्तों आपको क्या करना है, सेव एंड एडिट के ऊपर क्लिक कर लेना है। और जैसे ही दोस्तों आप सेव एंड एडिट के ऊपर क्लिक करेंगे तो आपके सामने कुछ इस तरह का आ जाएगा। उसके बाद दोस्तों आपको क्या करना है, यहाँ से डेस्कटॉप सेलेक्ट कर लेना है और उसके बाद आपको सेव के ऊपर क्लिक कर देना है। तो इस तरह से दोस्तों ये वीडियो जो है आपके डेस्कटॉप पे डाउनलोड हो जाएगा। उसके बाद दोस्तों आप इसे यहाँ पे एडिट करना चाहें तो दोस्तों आप इसे यहाँ पे एडिट कर सकते हैं। एडिट करने के लिए दोस्तों आपको क्या करना है, इस एडिटर को यूज करना है, ठीक है। जहाँ से ये वीडियो रिकॉर्ड होना स्टार्ट हुआ है वहाँ पे आकर के और यहाँ से दोस्तों आप इसे कट कर देंगे और फिर दोस्तों आप इसके ऊपर क्लिक करके इसे डिलीट कर देंगे और उसके बाद दोस्तों आप इसे यहाँ पे रख लेंगे। यहाँ पे दोस्तों जब आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पे दोस्तों स्क्रीन को फिट करने का ऑप्शन आएगा। तो दोस्तों आप यहाँ से स्क्रीन को फिट कर सकते हैं। यहाँ पे दोस्तों क्रॉप का ऑप्शन आएगा, अगर आप स्क्रीन को क्रॉप करना चाहें तो दोस्तों आप यहाँ से दोस्तों आप वीडियो को इस तरह से क्रॉप भी कर सकते हैं। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे चेक टिक का निशान है, इसके ऊपर क्लिक कर देंगे तो इस तरह से आपका वीडियो क्रॉप हो जाएगा, ठीक है। उसके बाद दोस्तों आप यहाँ से वीडियो को प्ले करके देख सकते हैं। यहाँ पे दोस्तों आप ये सारी चीजें देख सकते हैं। और इतना देखने के बाद दोस्तों अब आपको क्या करना है, एक्सपोर्ट के ऊपर क्लिक कर देना है। और एक्सपोर्ट के ऊपर क्लिक करने के बाद दोस्तों आपके सामने कुछ इस तरह का आ जाएगा। उसके बाद दोस्तों आपको क्या करना है, कंटिन्यू एनीवे कर देना है। इतना करने के बाद दोस्तों आपके सामने कुछ इस तरह का ऑप्शन आ जाएगा। उसके बाद दोस्तों आप इसे जिस रेजोल्यूशन में एक्सपोर्ट करना चाहते हैं वो रेजोल्यूशन दोस्तों आप यहाँ से सेलेक्ट कर लेंगे। यहाँ से 1080p select कर लेना है और 1080p select करने के बाद दोस्तों ये एक्सपोर्ट होना स्टार्ट हो जाएगा। उसके बाद दोस्तों आपको थोड़ा सा वेट करना है और इतना करने के बाद दोस्तों ये आपका वीडियो बनके रेडी हो जाएगा। जब दोस्तों आपका वीडियो बनके रेडी हो जाएगा उसके बाद दोस्तों आप इसे YouTube पे अपलोड करेंगे। और जब दोस्तों आप इस तरह की वीडियो रेगुलर अपलोड करते रहेंगे उसके बाद दोस्तों आपका चैनल धीरे धीरे ग्रो हो जाएगा, आपको सब्सक्राइबर मिलने स्टार्ट हो जाएंगे, व्यूज मिलने स्टार्ट हो जाएंगे। उसके बाद दोस्तों जब आपका 1000 सब्सक्राइबर और 4000 घंटे का वॉच टाइम कंप्लीट हो जाता है उसके बाद दोस्तों आपका चैनल मोनेटाइज हो जाएगा। और जब दोस्तों आपका चैनल मोनेटाइज हो जाएगा उसके बाद दोस्तों आपको पैसे आना स्टार्ट हो जाएंगे। तो दोस्तों आप यहाँ पे देख सकते हैं कि हमारा जो है वीडियो एक्सपोर्ट हो चुका है। अब दोस्तों हमें क्या करना है, सेव टू your computer के ऊपर क्लिक कर लेना है। और जैसे ही दोस्तों आप सेव टू कंप्यूटर के ऊपर क्लिक करेंगे उसके बाद दोस्तों कुछ इस तरह का आ जाएगा। उसके बाद दोस्तों हमें क्या करना है, यहाँ से वीडियो फोल्डर सेलेक्ट कर लेना है। और उसके बाद दोस्तों आप इसका अगर कुछ नाम देना चाहें तो दोस्तों आप इसका कुछ भी नाम दे देंगे। और then दोस्तों आपको सेव के ऊपर क्लिक कर देना है। आपने वीडियो दोस्तों वीडियो फोल्डर में सेव किया है तो दोस्तों आपको वीडियो फोल्डर में आ जाना है। उसके बाद दोस्तों आप यहाँ पे देख सकते हैं कि आपका वीडियो बनके रेडी हो चुका है। तो इस तरह से दोस्तों आप Chat GPT का यूज करके YouTube video बना सकते हैं। I hope दोस्तों कि इस वीडियो में मैंने आपको जो भी बताया है, सिखाया है, समझाया है, आपको पसंद आया होगा। दोस्तों अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है तो इस वीडियो को लाइक कर इस छोटे भाई का मनोबल बढ़ाएं। दोस्तों अगर EdTech Mitra चैनल पे नए हैं तो दोस्तों इस चैनल को सब्सक्राइब करके जाएं। तो बस दोस्तों आज की इस वीडियो में इतना ही। तो दोस्तों मिलता हूं फिर नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट Tutorial में। तब तक के लिए दोस्तों जय हिंद, वंदे मातरम।